जय श्री कृष्णा। हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम श्री ठाकुर जी को नित्य में एवं विविध उत्सव पर भोग धर सके वैसी दूध घर विभाग की सामग्री नारियल की बर्फी सिद्ध करेंगे, जिसे हम इंस्टेंट कोपरा पाक भी कह सकते हैं। ये बर्फी बनाते वक्त हम उसमें चाशनी या दूध के मावा का उपयोग नहीं करेंगे, फिर भी ये बहुत ही सुंदर और प्रभुलायक सिद्ध होती है। नारियल की बर्फी सिद्ध करने के लिए एक नॉनस्टिक पैन में एक कप सूखे नारियल का बुरा डालें, जिसे हम Dessicated Coconut भी कहते हैं, और उसमें एक कप शक्कर और एक कप दूध की ताज़ी मलाई पधरा कर स्पैचुला की मदद से तीनों को अच्छे से मिक्स करें। ये मिक्स करने का प्रोसेस हमें बंद गैस पर ही करना है, यानी कि पैन को गैस के ऊपर नहीं रखना है। अगर आपके पास दूध की मलाई रेफ्रिजरेटर में या डीप फ्रीज में स्टोर की हुई हो तो बर्फ़ी बनाने के आधे घंटे पहले उसे बाहर निकालें और वो रूम टेम्परेचर पर आ जाए, उसके बाद ही उसका उपयोग करें। दूध की मलाई में दूध का हिस्सा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, यानी कि वो अच्छी सी गाढ़ी होनी चाहिए, तो जो बर्फ़ी बनाने की कुकिंग प्रोसेस है वो कम हो जाएगी। अगर आप Dessicated Coconut का उपयोग करना नहीं चाहते तो फ्रेश नारियल में से भी बिल्कुल इसी तरीके से बर्फ़ी बना सकते हैं, लेकिन फ्रेश नारियल में मॉइस्चर ज़्यादा होता है तो उसे पकाने में भी थोड़ा समय ज़्यादा लगता है। इस बर्फ़ी को बनाने में 10 मिनट का समय लगेगा। जिस थाली या प्लेट में आपको बर्फ़ी जमानी हो उसे ब्रश की मदद से अंदर से अच्छे से ग्रीस करें ताकि बर्फ़ी रूम टेम्परेचर पर ठंडी हो, फिर आसानी से अनमोल्ड हो सके। अब गैस ऑन करके मीडियम फ्लेम पर हम मिश्रण को लगातार चलाते रहेंगे। जैसे जैसे हम उसे कुक करेंगे उसमें जो मॉइस्चर होगा वो सेपरेट होने लगेगा और फिर वो धीरे धीरे गाढ़ा होने लगेगा। कंटिन्यूसली हमें उसे चलाना ज़रूरी है। शुरुआत में मिश्रण गाढ़ा होने के कारण हम उसे अच्छे से मिक्स नहीं कर पाएंगे, लेकिन मलाई मेल्ट होगी, शक्कर भी मेल्ट होगी और जो Dessicated Coconut हमने लिया है उसमें से भी मॉइस्चर सेपरेट होगा, तो जो मिश्रण की कंसिस्टेंसी है वो पहले से थोड़ी पतली हो जाएगी। लेकिन जैसे जैसे आप उसे कुक करोगे वैसे जो शक्कर है उसकी चाशनी बनने लगेगी और जो मलाई हमने ली है उसमें से भी घी बनने लगेगा और वो पैन में से सेपरेट होने लगेगा। इसलिए कंटिन्यूसली आपको चलाते रहना है। ये सामग्री सिद्ध करते वक्त हम उसमें दूध के मावा या चाशनी का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये मिश्रण को कुक करने में टोटल 10 मिनट का समय लगता है। 5 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि जो शक्कर हमने पधराई थी उसका पानी बनने के कारण साइड में से बबल्स होते हुए दिख रहे हैं। इस स्टेज पर हम बर्फ़ी को ज़्यादा मॉइस्ट बनाने के लिए उसमें एक चम्मच देसी घी पधरा कर अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको ये बर्फ़ी ज़्यादा दिन तक स्टोर ना करनी हो तो आप घी को स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने जो मलाई पधराई है उसमें से भी ऑटोमेटिक पकने के कारण घी बनता है। लेकिन अगर आपको इसे 8 से 10 दिन तक स्टोर करनी हो तो थोड़ी-थोड़ी देर बाद उसमें टोटल 2 चम्मच जितना घी पधरा कर अच्छे से मिक्स करें।
घी पधराने के कारण बर्फ़ी की शाइनिंग अच्छी आती है। आप देख सकते हो कि अब मिश्रण में उबाल आने लगा है और उसकी कंसिस्टेंसी पहले से ज़्यादा गाढ़ी होने लगी है। जो Dessicated Coconut हमने पधराया था वो कुक होने के कारण उसका रंग थोड़ा लाइट येलो हो गया है। अब उसमें फ्लेवर के लिए हम एक चम्मच इलायची के दाने पधराएंगे। उसकी जगह पर आप इलायची का पाउडर भी पधरा सकते हैं। अगर आपको केसर की फ्लेवर पसंद हो तो 30 से 35 धागे केसर को गर्म दूध में भिगोकर भी इसमें पधरा सकते हैं, तो थोड़ा रंग उसका पीला आएगा। मिश्रण में से घी सेपरेट होने लगे और वो थोड़ा गाढ़ा हो जाए तब तक ही हम उसे पकाएंगे। फिर गैस की फ्लेम बंद करेंगे। मिश्रण गर्म हो तभी हम उसे घी से ग्रीस किए हुए टीन में पधरा कर स्पैचुला की मदद से इक्वल लेवल में सेट करेंगे। आपको जितनी साइज़ के टूक करने हो उसके मुताबिक टीन की साइज़ थोड़ी बड़ी या छोटी रख सकते हैं। ठाकुर जी के लिए सामग्री सिद्ध कर रहे हैं, इसलिए हम उसके ऊपर बादाम की पाचरी से सजावट करेंगे। आप चांदी के वरक या पिस्ता की पाचरी से भी सजावट कर सकते हैं। अब बर्फ़ी को हम 3 से 4 घंटे तक रूम टेम्परेचर पर सेट होने देंगे, फिर उसके टूक करेंगे। अगर सर्दी का मौसम हो तो बर्फ़ी को जमने में केवल 2 घंटे का समय लगता है। बर्फ़ी अच्छे से सेट हो जाए फिर चाकू की मदद से हम उसके चौकोर टूक करेंगे। ये बर्फ़ी में हमने दूध की मलाई का उपयोग किया है, इसलिए हम उसे 2 दिन तक रूम टेम्परेचर पर और 8 से 10 दिन तक रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं। बर्फ़ी का एक टूक मैं आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हो कि वो कितनी परफेक्ट सिद्ध हुई है। अगर आपको ये नारियल की बर्फ़ी बनाने की रीत पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, उसे दूसरे वैष्णवों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसी प्रभुलायक सामग्री एवं सात्विक रेसिपीज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक करें। तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।